ये अवार्ड मेरे को entrepreneur of the year power sector में मिला है। ये काफ़ी प्रेस्टिजियस अवार्ड है। 2024 में अभी हमको नेशनल क्वालिटी अवार्ड मिला है। You are as good as your team. मैं इसको बहुत ही पॉजिटिव वे में देखता हूँ। मेरे से ज़्यादा मेरी टीम इस बात के लिए खुश है कि ये अवार्ड हमको मिला।
एमएसपीएल के प्रबंध निदेशक गौरव रुंगटा को किसी परिचय की जरूरत नहीं है। राजस्थान ही नहीं, पूरे देश में औद्योगिक क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान बनाने वाले गौरव रुंगटा ने अब राजस्थान का नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो रोशन है वह किया है। अभी पिछले दिनों बैंकॉक में आयोजित एशिया एंटरप्राइजेज अवार्ड सेरेमनी में राजस्थान का प्रतिनिधित्व करते हुए गौरव रुंगटा ने दो अवार्ड जीते हैं। हमारे साथ गौरव रुंगटा मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। गौरव जी, पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको इस अवार्ड के लिए।
धन्यवाद।
सर, जानना चाहेंगे ये किस तरीके का अवार्ड है, कौन से क्षेत्रों में आपको ये अवार्ड मिले हैं?
ये अवार्ड मेरे को entrepreneur of the year power sector में मिला है। ये काफ़ी प्रेस्टिजियस अवार्ड है। इन्होंने 32 कंट्रियों से इम्पैनल करके ये अवार्ड को चुना। एक लाख बीस हज़ार एप्लीकेशंस इंडिया से आई थी और उस एक लाख बीस हज़ार में से मैं अकेला इंडियन था जिसको ये अवार्ड मिला है। टोटल में सात अलग अलग कैटेगरीज में अवार्ड था, तो entrepreneur of the year in power sector का अवार्ड मुझे ये मिला है।
सर, एक और अवार्ड क्षेत्र में आपके मतलब जो कंपनी है उसको भी मिला है, उसके बारे में जानना है।
ये एंटरप्राइज इंडिया काफ़ी एक प्रोमिनेंट मैगजीन है एंटरप्रेन्योर्स की, जो एक एनुअल अवार्ड फंक्शन करती है। उन्होंने हमको नेशनल क्वालिटी अवार्ड दिया है 2024, जो रिकग्नाइज़ करता है कि हम एक क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करते हैं। 2016 में हमको क्वालिटी क्राउन अवार्ड मिला था ग्लोबल लेवल पे लंदन में, और 2024 में अभी हमको नेशनल क्वालिटी अवार्ड मिला है। तो ये काफ़ी वॉल्यूम बताता है कि हम जो क्वालिटी है वो ए वन और वर्ल्ड क्लास क्वालिटी डिलीवर करते हैं।
सर, अगर उद्योग के क्षेत्र की बात की जाए तो इंडिया इस समय लगातार अपने कदम आगे बढ़ाता जा रहा है। ऐसे में इंटरनेशनल लेवल पर ये अवार्ड मिलना जो इंडिया के औद्योगिक क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए कितना महत्वपूर्ण साबित हो सकता है?
देखिए जी, ये जो अवार्ड होते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, ना कि जिसको अवार्ड मिलता है उसके लिए, बट पूरी टीम के लिए। आज मेरे से ज़्यादा मेरी टीम इस बात के लिए खुश है कि ये अवार्ड हमको मिला, because ultimately मेरा ये बोलना है कि you are as good as your team.
तो अल्टीमेटली काम तो आपकी टीम करती है। दे फील वेरी एंथुजियास्टिक कि उनकी आज मेहनत ये फल ला रही है। और दूसरी बात, इंडिया की कोई कंपनी या इंडिया का कोई इंडिविजुअल अगर वर्ल्ड लेवल पे रिकग्नाइज होता है तो ये ना केवल हमारे लिए एज इंडिविजुअल या कंपनी, बट देश के लिए बहुत बड़ी प्राइड की बात है।
सर, रुंगटा फैमिली का एक बड़ा नाम है, ऐसे में गौरव रुंगटा होने के नाते राजस्थान के आप रहने वाले हैं, राजस्थान के औद्योगिक क्षेत्र को किस रूप में देखते हैं और भविष्य में क्या और संभावनाएँ आपको नजर आती हैं?
देखिए जी, आज जो राजस्थान है वो in terms of land area सबसे बड़ा स्टेट है। जो हमारा जीएसटी कलेक्शन है वो हम आज आठवें नौवें नंबर पे आते हैं। तो स्कोप तो बहुत है राजस्थान में, गवर्नमेंट काम भी कर रही है, बट इस काम को हमको थोड़ी गतिशीलता देनी पड़ेगी। उसके लिए जैसे अभी गवर्नमेंट राइजिंग राजस्थान करके एक बड़ा इन्वेस्टमेंट समिट कर रही है, पिछले सरकार ने भी काफ़ी अच्छा रिसर्जेंट राजस्थान इन्वेस्टमेंट समिट किया था। तो ये सब इन्वेस्टमेंट समिट से हमारे को international investment plus domestic investment आते हैं। आज हम लकी हैं कि डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का पैंसठ परसेंट भाग राजस्थान से गुजर रहा है। तो आज हमको फोकस देने की ये ज़रूरत है कि जहाँ जहाँ से ये डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर गुजर रहा है, क्या हम वहाँ इंडस्ट्रियल पार्क डेवलप कर सकते हैं, क्या हम specific need based park develop कर सकते हैं, क्या हम प्लग एंड प्ले के पार्क डेवलप कर सकते हैं जिसके अंदर इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन आए और डायरेक्टली वहाँ इमीडिएटली काम अपना चालू कर सकें। तो इस पे काम ज़रूर हो रहा है, ये सरकार काफ़ी कटिबद्ध है इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, बट इसमें थोड़ी और काम करने की ज़रूरत है। और राजस्थान में इमेंस स्कोप है। हम इतना बड़ा पचपदरा में हमारा पेट्रोकेमिकल हब बन रहा है, उसके अराउंड सरकार बात कर रही है कि हम पेट्रोकेमिकल से रिलेटेड क्या-क्या इंडस्ट्रियाँ सेटअप कर सकते हैं। सोलर इतना बड़ा हमारे स्टेट के अंदर है, क्या हम सोलर मैन्युफैक्चरिंग, पैनल मैन्युफैक्चरिंग है, वेफर मैन्युफैक्चरिंग है, उनकी यूनिट्स यहाँ ला सकते हैं क्या? तो इमेंस स्कोप है राजस्थान में और हमको उसको टैप और करना चाहिए।
सर, आपने राइजिंग राजस्थान की बात की, देखिए सरकार को बने अभी नौ महीने का समय हुआ है, लेकिन इन्वेस्टमेंट के रूप में अभी से सरकार पाँच साल की सोच के चल रही है। राइजिंग राजस्थान राजस्थान के भविष्य के लिए किस रूप में बेहतर से और बेहतर साबित हो सकता है? एज ए बिजनेसमैन आपके कुछ टिप्स जो सरकार तक पहुंचाने हो।
देखिए जी, मेरा ये मानना है जब कोई भी सरकार नई आती है तो वो एक नई एनर्जी, नई एंथुजियाज्म के साथ आती है। हमारे जितने भी इन्वेस्टमेंट समिट हुए हैं वो इन्वेस्टमेंट समिट या तो सरकार आने के ढाई तीन साल बाद होते हैं या जब वो सरकार इलेक्शन की तरफ जा रही होती है तब होता है। ये पहली बार हो रहा है कि नौ महीने के अंदर हम इतना बड़ा इवेंट ये सरकार कर रही है। मेरा पूरा का पूरा अप्रिसिएशन चीफ मिनिस्टर साहब को, इंडस्ट्रीज मिनिस्टर जी साहब को, और प्लस जो हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ हैं, चीफ सेक्रेटरी हैं, उनको जाएगा कि आज बिल्कुल नई सरकार आने के बाद इमीडिएटली इतना बड़ा सबमिट करना और उसको पुल ऑफ करना, ये बहुत बड़ी बात है। उससे सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होगा कि आज जो कमिटमेंट्स होंगे, सरकार के पास चार साल हैं उन कमिटमेंट्स को पूरा करने के लिए, प्लस इंडस्ट्री के पास चार साल हैं कि एक स्टेबल गवर्नमेंट स्टेट में रहेगी, तो जो कमिटमेंट सरकार ने किया है वो सरकार पूरा करेगी इंफ्रास्ट्रक्चर लाके, और जो इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्रियलिस्ट ने किया है वो पूरा करेंगे इस चार साल में वो इन्वेस्टमेंट लाके। नहीं तो क्या होता है कि अगर सरकारें बदल जाती हैं तो मिडवे में जो पॉलिसीज़ हैं वो ड्रॉप हो जाती हैं। बिकॉज ये फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि हमारे पास चार साल का रन होगा आफ्टर ये इतना बड़ा सबमिट होने के बाद, तो मैं इसको बहुत ही पॉजिटिव वे में देखता हूँ और ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव गवर्नमेंट ले रही है।
मेरा अंतिम सवाल, देखिए आपने अवार्ड जीता है, राजस्थान के एक सम्मानित आप जो हैं डिग्निटीज़ हैं वो यहाँ पर हैं। बिजनेस के क्षेत्र में बहुत सारे लोग आना चाहते हैं, यूथ है वो अब थोड़ा सा उनका माइंडसेट बदलता जा रहा है, अपना बिजनेस स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, उनके लिए आपके क्या मैसेज रहेगा कि कौन सी ऐसी बातें हैं जिनको ध्यान में रखा जाए, क्योंकि बिजनेस में सक्सेस होने के लिए पेशेंस बहुत ज़्यादा जरूरी है।
मेरे लिए मेरा ये मानना है जी कि आज सरकारी नौकरियाँ सरकार बड़ी लिमिटेड दे सकती है, प्राइवेट सेक्टर भी लिमिटेड एम्प्लॉयमेंट दे सकता है। ये बहुत ज़रूरी है। आज हमारा जो स्टार्टअप की दुनिया है उसमें अगर आपके पास अच्छा आइडिया है तो आपके पास फंडिंग की कोई कमी नहीं है, लोग लाइन में खड़े हैं अच्छे आइडिया को फंड करने के लिए। जो ये नए एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके लिए मेरा ये सजेशन है कि उनको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मेंटरशिप। अगर हम अच्छे इंक्यूबेशन सेंटर्स बना सकें, बोथ गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके, और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस जैसे सीआईआई है और अदर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो अगर इंक्यूबेशन सेंटर बना सके तो इन बच्चों को at the right time early stage पे इंक्यूबेट कर सके कि इनका जो आइडिया है वो वेदर आइडिया इस लायक है क्या कि उसमें उनको फंडिंग मिल सके और आगे सक्सेस मिल सके। प्लस अगर जब उनको फंडिंग मिले तो उस फंडिंग को राइटली यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं और जो इनका आइडिया है इसको बिजनेस में स्केल अप कैसे कर सकते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि इनको राइट टाइम पे राइट मेंटरशिप मिले और मेंटरशिप के साथ इनको ऑटोमेटिकली फंडिंग अवेलेबिलिटी भी बहुत आराम से मिल सकती है। अगर राइट मेंटर आएंगे तो राइट मेंटर ना ही कि उनको सिर्फ एक्सेस दिलाएंगे फंडिंग की, बट वो खुद भी उसमें इन्वेस्ट करेंगे। तो मेंटरशिप इज द की। दूसरा, एक कोहेसिव एनवायरनमेंट बनाना टैलेंट का।
क्योंकि आज अगर यहाँ कोई भी स्टार्टअप आता है, आज अगर हम राजस्थान में देखेंगे तो हमारे पास पाँच यूनिकॉर्न्स राजस्थान से निकले हैं, जिसमें हम सिर्फ दो ही यूनिकॉर्न्स को राजस्थान में रोक पाए, बाकी यूनिकॉर्न्स हमने लूज कर दिए क्योंकि हमारे पास टैलेंट पूल का कोहेसिव एनवायरनमेंट नहीं है। ये एनवायरनमेंट जब तक हम क्रिएट नहीं करेंगे, हम स्टार्टअप्स को नहीं रोक पाएँगे। बैंगलोर, हैदराबाद, नोएडा, दिल्ली, ये हमसे वो स्टार्टअप्स को ले जाएँगे, हमारे यूनिकॉर्न्स को ले जाएँगे। तो बहुत ज़रूरी है कि हम उस कोहेसिव एनवायरनमेंट पे काम करें, जिससे कि हम इन टैलेंट पूल को यहाँ डेवलप कर सकें और रोक सकें।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। और ये थे गौरव रुंगटा जी। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राजस्थान का नाम इन्होंने रोशन किया है। इसके साथ ही आने वाले समय में राइजिंग राजस्थान में राजस्थान के व्यापारिक क्षेत्र में और क्या बेहतर हो सकता है, इसको लेकर भी इन्होंने चर्चा की। साथ ही राजस्थान के नए उभरते हुए उद्योग में अपनी पहचान बनाने युवाओं के लिए एक मैसेज भी दिया है। आप देख रहे हैं TheNagariMedia, मैं हूँ ललित वर्मा।
ये अवार्ड मेरे को entrepreneur of the year power sector में मिला है। ये काफ़ी प्रेस्टिजियस अवार्ड है। 2024 में अभी हमको नेशनल क्वालिटी अवार्ड मिला है। You are as good as your team. मैं इसको बहुत ही पॉजिटिव वे में देखता हूँ। मेरे से ज़्यादा मेरी टीम इस बात के लिए खुश है कि ये अवार्ड हमको मिला।